Hello students, welcome to my channel home science exam master. हम लोग जो टेक्सटाइल का question answer model practice set कर रहे हैं, उसी क्रम में आगे बढ़ते हुए मैं और प्रश्नों का लेकर के आई हूँ, जिससे कि आपका आज हंड्रेड क्वेश्चन का टारगेट पूरा हो जाए। ओके, तो आगे बढ़ते हैं हम लोग अपने प्रथम प्रश्न की ओर। और हमारा पहला प्रश्न है, निम्नलिखित निर्देश ने इसमें दिया हुआ है, निम्नलिखित प्रश्नों में से दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर चुनिए। तो इसमें सही वैसे नमूने जो तर्क वितर्क बिना किसी मतलब के, बिना किसी आकार के तथा बिना किसी उद्देश्य के बनाए जाते हैं, वे क्या कहलाते हैं? वे आपके बारीक नमूने के अंतर्गत आते हैं। कौन से नमूने? वे आपके बारीक नमूने के अंतर्गत आते हैं। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही होता है। रेखाओं, आकार, रंग तथा बनावट और वजन के सम्मिश्रण से तैयार किए जाते हैं। कुछ कुछ नमूने, प्रायः सभी नमूने, परिधान कुछ भी नहीं। तो इसमें करेक्ट आंसर होता है आपका प्रायः सभी नमूने। मतलब किसी भी तरह का हम पैटर्न बनाएंगे उसमें रेखा, आकार, रंग, बनावट और इन सारी चीज़ों को इंक्लूड करेंगे। परिधान के नमूनों की रचना में रेखाओं, आकार, रंग, बनावट आदि को व्यवस्थित करने के लिए भी किया जाता है। कला के मूलभूत सिद्धांतों का सहारा लेना, कटाई के सिद्धांत का सहारा लेना, ढाके के सिद्धांत का सहारा लेना, लाइन के सिद्धांत का सहारा लेना। तो इसमें जो ए ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट है कि कला के मूलभूत सिद्धांतों का सहारा लेना चाहिए। तो इसमें कला के जो सिद्धांत, ये, ये जो कला के जो मूल, ये इन सभी चीज़ों को रेखा, आकार, रंग जो कि एलिमेंट्स हैं, बनावट, इसमें जो तत्व हैं, ये कला के तत्व को व्यवस्थित करने के लिए किसका सहारा लेते हैं हम? कला के सिद्धांत का सहारा लेते हैं। अच्छा, जो इसमें आपके कला के जो सिद्धांत है उसके अंतर्गत आपकी क्या-क्या चीज़ें आती हैं? आपका इसमें संतुलन आ जाता है और अनुपात आ जाता है, ठीक है। तो क्या-क्या उसमें आएगा आपका? संतुलन आएगा, अनुपात आएगा और ये आपके कला के सिद्धांत हो जाएंगे। और ये, ये यहाँ पर रेखा, आकार, रंग, बनावट, ये सब ये क्या एलिमेंट्स दिए हुए हैं। अगला प्र-, अगला प्रश्न है हमारा, कला के मूल भी मूलभूत सिद्धांत अनुपात तथा अनुरूपता, लय तथा संतुलन, संबल तथा व्यक्तित्व। संबल मतलब इम्फेसाइज करना एक जगह पर, ठीक है, केंद्र बिंदु है। संबल तथा व्यक्तित्व, लय तथा संतुलन, ये रिदम है आपका, ये बैलेंस है, अनुपात है, अनुरूपता है, ये सारे क्या है? अभी मैं आपसे कह रही थी ना कला के सिद्धांत है, तो ये कला के जो मूलभूत सिद्धांत हैं इनमें ये करेक्ट आंसर है, ये उपयुक्त सभी। और जो लाइंस हैं आपके और आकार हैं, रंग है, ठीक है, और आपका टेक्सचर है, वो सब क्या है आपके एलिमेंट्स के अंतर्गत आते हैं। मोटे फिगर के लिए किस नमूने का चयन करना चाहिए? समांतर रेखाओं वाले, लंबवत रेखाओं वाले, तिरछी रेखाओं वाले, वक्र रेखा। अगर कोई भी मोटा आदमी है तो क्या अगर मतलब इस तरह का अगर हम हॉरिजेंटल लाइंस का प्रयोग करेंगे तो क्या होगा, वो और चौड़ा दिखने लगेगा ना। लेकिन अगर वर्टिकल लाइन का प्रयोग करेंगे तो वो लंबा और उस वो पतला और उसकी ऊंचाई भी ज़्यादा दिखती है। तो लंबवत रेखाओं का प्रयोग किया जाता है। सीधी, आड़ी, खड़ी और तिरछी रेखाओं वाले नमूने रेखाओं को विभिन्न दिशा में बनाकर तैयार किए जाते हैं, जो कह, क्या कहलाते हैं, भूमित विन्यास वाले, प्राकृतिक विन्यास वाले। और इसका अगला है, तो इसके आग वो जो भूमित और प्राकृतिक विन्यास वाला जो ये था, ये दिखा दूँ मैं आपको यहाँ पर। सीधी, आड़ी, खड़ी और तिरछी रेखाओं वाले नमूने रेखाओं की विभिन्न दिशाओं में बनाकर तैयार किए जाते हैं। रेखा मतलब अलग-अलग दिशाओं में बना करके तैयार किए जाते हैं, तो वो कौन से कहलाते हैं, भूमित विन्यास वाले कहलाते हैं, वैसा पैटर्न कहलाता है। अगला प्रश्न है हमारा, जल की कठोरता कितने प्रकार की होती है? चार, दो, तीन, पाँच। तो वो दो प्रकार की, स्थायी और अस्थायी कठोरता। अगला प्रश्न है, कपड़ों को सुखाने की सर्वोत्तम विधि है। तो हमारे कपड़ों को सिखा सिखा मतलब ड्राई करने की, इस्त्री करना, धूप तथा हवा, ड्रायर, पीटना। तो पीटे उटेंगे नहीं कपड़ों को हम लोग ना। और इस्त्री में क्या कभी-कभी थोड़ा बहुत जब रहता है तो हम सूख लेते हैं ड्रायर में भी, लेकिन धूप और हवा सबसे उपयुक्त विधि है। धूप क्या होती है, इससे क्या होता है, जो कीड़े हैं और फफूंदी है, ये सारी चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं और हवा से बिल्कुल कपड़ा क्या होता है, अच्छे से सूख जाता है, उसके रेशे रेशे सब सूख जाते हैं। प्लैकेट्स किसको कहते हैं? सिलाई को, जोड़ को, तुरपन को या बटन पट्टी को। तो करेक्ट आंसर जो बटन पट्टी होती है, फ्रॉक्स में आपको देखने को मिलेगी, टॉप्स में भी जिसके ऊपर बटन यहाँ पर ये लगाते हैं, उसको हम क्या कहते हैं, प्लैकेट्स कहते हैं। प्राथमिक रंग क्या है? लाल, पीला, नीला, हरा, लाल, नीला, नारंगी, हरा, केसरी और लाल, नारंगी, हरा। तो करेक्ट आंसर लाल, पीला, नीला। मतलब आपका जब आप कलर व्हील देखते हैं तो क्या हो जाता है, रेड हमारा हो जाता है, यहाँ पर ब्लू हो जाता है और यहाँ पर येलो हो जाता है। जिस तरह से इसको इसको मिला करके क्या ऑरेंज बन गया, और ब्लू और वाइट को मिला करके कौन सा कलर बन गया आपका, यहाँ पर बैगनी कलर, वॉयलेट कलर बन गया, ठीक है। ब्लू और येलो को, सॉरी, ब्लू और येलो को यहाँ पर मिलाएंगे तो यहाँ पर कौन सा रंग हो जाएगा हमारा, ग्रीन कलर बन जाता है। ओके, और यहाँ आप ब्लू और रेड को जब मिलाते हैं तो यहाँ पर क्या बन जाता है हमारा, वॉयलेट कलर बन जाता है। तो इस तरह से हम देखेंगे कि ये हमारा कलर व्हील का इस तरह से है। और ये कौन से सारे कलर्स हैं, ये प्राइमरी कलर्स हैं, और इन दो प्राइमरी कलर्स मिल करके किसका निर्माण करते हैं, सेकेंडरी कलर्स का निर्माण करते हैं। चाय के धब्बे किस वर्ग में आते हैं? वनस्पति धब्बे, प्राणिज धब्बे, वसायुक्त धब्बे, खनिज धब्बे। तो चाय के धब्बे जो हैं वो वानस्पतिक धब्बे में आते हैं। क्यों आते हैं वानस्पतिक धब्बे में? क्योंकि चाय की पत्ती, ठीक है, पत्ती क्या है, प्लांट, इसलिए वानस्पतिक में, ठीक। तो खन आपके खनिज युक्त धब्बे में इंक आ जाती है, प्राणिज धब्बों की बात करेंगे तो मिल्क वगैरह आ जाता है, वसा युक्त धब्बे, मक्खन, घी, इन सब के दाग आ जाते हैं। शुष्क धुलाई की जाती है फ्रेंच चौक द्वारा, मैदा द्वारा, टेलकम पाउडर के द्वारा, इनमें से कोई नहीं। तो ये जो आपकी ड्राई क्लीनिंग है वो इनमें से कोई नहीं। उसमें किसका आपका बेंजीन है, पेट्रोल है, बेंजीन है, ड्राई क्लीनिंग में इन सारी चीज़ों का यूज़ किया जाता है। फ्रेंच चाक तो अवशोषण में मैदा द्वारा और टेलकम पाउडर ये सब अवशोषण विधि में इसका प्रयोग किया जाता है जब चिकना चिकनाई को सोखना होता है। प्राणिज धब्बा, दूध, फूल, पत्ती, सब्जी, तो आपका प्राणिज धब्बे के अंतर्गत मिल्क आता है कि मिल्क क्या है, किससे हमें प्राप्त होता है, ये हमें एनिमल से प्राप्त होता है, काऊ से मिलता है ना, तो काऊ क्या है हमारी एनिमल है, ठीक है, ठीक। तो ये किससे, ये प्राणिज धब्बे के अंतर्गत आता है। अगला प्रश्न है, अत्यधिक वसा होने की अवस्था कहलाती है, दुबलापन, मधुमेह, मोटापा और ज्वर ज्वर। तो ये इस यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होता है। और जो हमारा सामान्य वज़न है उससे जब 20 परसेंट वज़न जब ज़्यादा बढ़ जाता है तो वो स्थिति आपकी ओबेसिटी के अंतर्गत आती है। कपड़ों के चयन में किस किन बातों पर ध्यान देना चाहिए? कपड़े की किस्म पर, कपड़े की सिलाई पर, शैली और फैशन पर, उपयुक्त सभी। तो इन सारी चीज़ों का चयन जब हम कपड़ा सेलेक्ट कर अपने लिए पसंद करने जाते हैं तो इन सारी चीज़ों का ध्यान रखते हैं। वस्त्रोपयोगी रेशे निम्नलिखित में से किस प्रकार से वर्गीकृत किए गए हैं? प्रा, प्राकृतिक रेशे, कृत्रिम रेशे, विशिष्ट रेशे, इनमें से सही सभी। तो सही बात है, नेचुरल फाइबर्स भी हैं, सिंथेटिक्स भी हैं और विशिष्ट रेशे भी हैं। और विशिष्ट प्राकृतिक में तो आपको पता है प्राकृतिक में क्या क्या है आपका, एनिमल, प्लांट और मिनरल। और कृत्रिम रेशे के अंतर्गत में देखेंगे तो मैन मेड और केमिकल आ जाते हैं। और विशिष्ट रेशे को जब हम देखते हैं तो आप सोचेंगे स्पेशल फाइबर में सबसे पहले इसमें मॉडिफाइड तंतु होते हैं, फिर उसके बाद आपका आ, हाँ हाँ मॉडिफाइड तंतु और ब्लेंडेड, जिसको हम क्या कहते हैं, मिश्रित तंतु कहते हैं, ब्लेंडेड तंतु या मिश्रित तंतु भी इसको कहते हैं। कृत्रिम रेशे, कृत्रिम रेशे मतलब सॉरी ये नहीं, कृत्रिम रेशे नहीं, आ, ये क्या हो गया था, ये आपका था सबसे पहले मॉडिफाइड, जिसमें परिवर्तित रेशे, जैसे कि क्या उसमें कुछ क्वालिटीज़ इंक्रीज कर दी जाती हैं, जैसे मर्सराइज कॉटन आपका इसका एग्जाम्पल हो जाएगा। ब्लेंडेड में कॉट्स वूल हाँ और टेरी वूल, ये सब ब्लेंडेड में मिक्स कर दिया दो रेशों को, ठीक है। और बाल फाइबर जो होते हैं, बाल बाल तंतु, बाल तंतु में आपका उसके अंतर्गत गर्म कपड़े वाले तंतु आते हैं, जिसमें जान बाल नाम से स्पष्ट हो रहा है, जानवरों के बाल से बनाए जाने वाले तंतु। प्राकृतिक रेशे कौन से नहीं है? कपास, सीसल, विस्कस, स्टील या एस्बेस्टस, ठीक है। प्राकृतिक रेशे कौन से नहीं हैं? तो कपास भी है आपका, सीसल भी है, स्टील या एस्बेस्टस जो है ये हमारे मिनरल के अंतर्गत आते हैं, धात्विक रेशों के अंतर्गत है। विस्कस की जहाँ तक हम बात करते हैं, ये आपके वैसे तो जो विस्कस रेयान की वो है तो ये हमारे मैन मेड में आते हैं ना, तो इसमें भी जो इसका बेस मटेरियल क्या है, लकड़ी की लुगदी और बाँस, लकड़ी के लिंटर और और बाँस के मतलब बाँस की फुज्जी फुज्जी होती है। इसमें आपके रुई के लिंटर्स तथा लकड़ी की लुगदी का प्रयोग होता है। ये विस्कस रेयान के अंतर्गत आता है और इससे बहुत ही सुंदर किस्म के वस्त्र बनाए जाते हैं और ज़्यादातर रेयॉन जो है वो विस्कस के ही होते हैं। और रेयॉन को ही क्या कहते हैं, आपके जो सिंथेटिक रेशम की संज्ञा रेयॉन को दी जाती है। प्राणिज रेशा है नारियल, रेशम, लिनन, सन। तो आपका प्राणिज रेशे के अंतर्गत क्या आएगा? ये आता है आपका रेशम, ठीक है। तो ये प्लांट, इसमें आपका दो ही था आपका, वूल और सिल्क प्राणिज रेशे में, तो यहाँ पे वूल तो दिया नहीं है, इसलिए आंसर क्या हो जाता है, सिल्क आंसर हो जाता है। बढ़ते हैं हम लोग अपने अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, पिना और रेमी कौन से रेशे हैं? वा, वानस्पतिक, प्राणिज, खनिज, इनमें से कोई नहीं। तो पिना और रेमी वानस्पतिक रेशे के अंतर्गत आता है। अच्छा, पिना जो है ये पाइनएप्पल के ऊपरी भाग से बनता है, उसकी लीफ से इसका निर्माण होता है और बहुत ही सुंदर वाइट कलर के उज्जवल वस्त्र से बनते हैं। तो अनानास के जो पौधों की पत्तियां होती हैं उससे किसका, पिना का निर्माण होता है। और जो रेमी है, ये रेमी क्या है, नीटेल पौधे से प्राप्त होता है और इसकी अवशोषक क्षमता बहुत ही ज़्यादा होती है। और रेमी को किन किन वस्त्रों के लिए, टेबल क्लीनर के लिए, ट्रे क्लॉथ, मेज पोस्ट, नैपकिन आदि किससे बनाए जाते हैं, रेमी से बनाए जाते हैं। और पिना से आपका क्या बनाया जाता है, पिना जो है वो क्या है कि अनानास के पौधों की पत्तियों से प्राप्त होता है और बहुत ही सफ़ेद रंग का, बहुत ही उज्जवल का ये होता है और अति कोमल और चमकदार होता है। इससे चटाई, बैग, झोले तथा कपड़े बनाए जाते हैं। पिना से आपके क्या क्या, चटाई, मैट, मैट है हो गया, बैग हो गया, ठीक है, और इसका फैब्रिक भी बनता है। इससे क्या टेबल क्लॉथ है, हाँ, इस तरह से सामान इससे इससे बनते हैं। और टेबल क्लीनर है, ये सब रेमी से बनता है। ऊन तथा रेशम कौन से रेशे हैं? ऊन तथा रेशम, अभी प्रश्न आया था हमारे प्राणिज रेशे के अंतर्गत आते हैं। प्राणिज मतलब एनिमल फाइबर, ठीक। खनिज रेशे पिना, कोपोक, विस्कस तथा नायलॉन, सोना तथा चांदी, लिनन तथा डेक्रॉन। तो यहाँ करेक्ट होता है सोना, चांदी, स्टील और एस्बेस्टस हमारे खनिज रेशों के अंतर्गत आते हैं। कौन से मानवकृत रेशे नहीं हैं? नाइट्रोसेलुलोज, विस्कस और क्यूप्रामोनियम और हेम्प। हेम्प क्या है हमारा? मानवकृत रेशा नहीं बल्कि ये प्राकृतिक रेशा है और प्राकृतिक में भी कौन सा, ये वानस्पतिक रेशा है। और नाइट्रोसेलुलोज आपका हो गया, विस्कस रेयान और क्यूप्रामोनियम, ये मैन मेड फाइबर के अंतर्गत आता है। आता ये सिंथेटिक में है, सिंथेटिक की एक कैटेगरी मैन मेड फाइबर के अंतर्गत ये आता है। टेरिलीन तथा सॉटन क्या है? प्राकृतिक रेशे, प्राणिज रेशे, रासायनिक रेशे, मानवकृत रेशे। तो टेरिलीन तथा साटन ये हमारे रासायनिक रेशे के अंतर्गत आते हैं, रसायनों से इनका निर्माण होता है।
किस मानव निर्मित रेशे में रुई के लिंटर तथा लकड़ी की लुगदी का प्रयोग होता है? अभी प्रीवियस क्वेश्चन में मैंने आपको बताया। तो ये जो ये दोनों को ऐड कर देते हैं, ठीक है, रुई के रुई के लिंटर तथा लकड़ी की लुगदी। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर होता है आपका आंसर नंबर बी। क्यूप्रामोनियम जो है वो हमारा कृपा क्यूप्रामोनियम नहीं, सॉरी ये गड़बड़ हो गया थोड़ा सा, यहाँ पर ये जो सही से दिख रहा होगा आई होप कि आपको, हाँ, ये क्यूप्रामोनियम जो है इसमें रुई के लिंटर तथा लकड़ी की लुगदी दोनों का प्रयोग होता है। अगला प्रश्न है बिनाइडोल क्लोराइड, बिनाइडोल, इसको आप नोट कर लें, बिनाइडोल क्लोराइड से बनता है किससे? डेक्रॉन, नायलॉन, साटन, टेरिलीन। तो जो बिनाइडोल क्लोराइड है उससे कौन से वस्त्र बनते हैं? इससे हमारे सॉटन के वस्त्र बनते हैं। कौन सा? सॉटन, ठीक। इसका जो, जो, इसका जो रॉ मटेरियल है वो बिनाइडोल क्लोराइड है, इससे सॉटन वस्त्र का निर्माण होता है। फाइबर ग्लास कौन सा रेशा है? प्राणिज, खनिज, मानवकृत, कृत्रिम। तो फाइबर ग्लास क्या है? रासायनिक रेशे के अंतर्गत आता है। विशिष्ट रेशे कौन से हैं? फाइबर ग्लास और टेरिकाट, टेरिकाट टेरी वूल, सन और वूल, जूट और रेशम। तो करेक्ट आंसर होता है ऑप्शन नंबर बी। अभी मैंने आपको बताया था ना, जो विशिष्ट स्पेशल रेशे हैं उनकी तीन कैटेगरी कौन कौन सी? मॉडिफाइड फाइबर, परिवर्तित तंतु, फिर दूसरा है आपका मॉडिफाइड, हाँ परिवर्तित तंतु, उसके बाद दूसरा है आपका ब्लेंडेड तंतु जिसको हम मिश्रित कह सकते हैं, और तीसरा है आपका बाल रेशे, ठीक है। तो मॉडिफाइड में आपका जो एग्जांपल है मर्सराइज कॉटन वाला हो जाएगा, ब्लेंडेड में कॉट्स वूल, टेरी वूल ये हो जाएगा, और आपका मतलब दो अलग अलग फाइबर्स को मिला करके किसी एक दो क्वालिटी को एक में कर देना, तो उससे क्या होगा, आरामदायकता मिलेगी, और जो, जो गुण ये वाले में नहीं है वो दूसरे में आपको देखने को मिलेंगे। और बाल तंतु के अंतर्गत मतलब कि एनिमल्स के हेयर से जिन वस्त्रों का निर्माण होता है तो वो किसके अंतर्गत आते हैं, वो हमारे बाल तंतु के अंतर्गत आते हैं। बाल तंतु की अगर मैं बात करूँ तो ये जो है आपका मोहेयर, अल्पाका, लामा बकरी और अंगोरा, जो भी वैक्यूना, ये सारे जो हैं इनसे, इनके हेयर से जो आपको प्राप्त होगा वो क्या है आपका बाल तंतु है। पर्दे, डेपरी तथा अन्य घरेलू फर्निशिंग का नहीं सिकुड़ने वाला श्वेत रेशा कौन है? वेरल, नायलॉन, जेफ्रॉन, डायनेल। तो वो क्या है? वेरल। वेरल के बने हुए वस्त्र मतलब क्या सिकुड़ते नहीं हैं, और ये घरेलू जो आपकी इंटीरियर डेकोरेशन मतलब ये, ये आपके घरेलू फर्निशिंग में आपके और ड्रेपरी पर्दे पर्दे मतलब कर्टन्स हो गए, ड्रेपरी मतलब कि जैसे वो आपके सोफे के कवर हैं और इस तरह से जो सामान आ जाता है और घर, जो घरेलू साज सज्जा के सामान हैं, इनमें क्या इसका प्रयोग किया जाता है। और जो ड्रेपरी है, जो ये ड्रेपरी जो है, ये वास्तव में क्या ये जो वेरल वेरल वाले जो हैं, ये वास्तव में क्या बहुत ही चमकीले और ना सिकुड़ने वाले कपड़े होते हैं। अगला प्रश्न है, अपनी मजबूती, चिकनेपन, कोमलता, आकर्षक चमक, विलक्षणता, अदृष्ट, उत्कृष्ट चमकीलापन तथा सुंदर ढंग से लटकनशीलता की विशेषता के कारण किसे सभी वस्त्रों की रानी कहा जाता है? तो रेशम को कहा जाता है। कल वस्त्रों के राजा वाला क्वेश्चन जो था आपका रेशम, वो रॉन्ग हो गया था, तो वहाँ पे क्या है आपका कॉटन है। किसमें 95 परसेंट फाइब्रिन तथा सेरेसिन और शेष पाँच प्रतिशत मोम, वसा, लवण तथा ऐश होता है। तो ये कौन सा आपका है? रेशम है। फाइब्रिन नामक प्रोटीन तथा सेरेसिन नामक गम पाया जाता है। परसेंटेज भी आप देख सकते हैं, 95 से लेकर के फाइव नाइन्टी फाइव आपका फाइब्रिन हो गया और सेरेसिन। और वूल की अगर बात करती हूँ मैं, तो वूल में कौन सा हो जाता है? केराटिन नामक प्रोटीन पाया जाता है और उसकी तीन लेयर होती हैं। ओके, उच्च तनाव सामर्थ्य और अति सूक्ष्म, एक मिनट क्वेश्चन, रेशम की निम्नलिखित विशेषताओं में कौन सी आ, कौन सी गलत है? इसमें कुछ रेशम की सिल्क फाइबर की विशेषता दी हुई है, इसको हम लोग देखेंगे कि इसमें कौन सी गलत है और सारी सही है और सिर्फ गलत वाली हमको ढूंढनी है। उच्च तनाव सामर्थ्य और अति सूक्ष्म व्यास के कारण इसके वस्त्र हल्के बनते हैं। बहुत सही, एक बिल्कुल सही है। फाइननेस सब बहुत अच्छी होती है और बहुत ही अच्छी मतलब क्या तनाव की क्षमता होती है। इसका विशिष्ट गुरुत्व क्या होता है? दो दशमलव पाँच होता है या नमी को जल्दी सोखता है तथा अवशोषण क्षमता अधिक होने के कारण पहनने में आरामदायक होता है, ये भी सही। इसकी सूखी धुलाई द्वारा धुलाई करनी चाहिए, मतलब इस पर ड्राई क्लीनिंग होनी चाहिए और एच टू ओ टू और एस ओ टू ब्लीच का प्रयोग करना चाहिए। हाँ, सिल्क का आ, मतलब जितने भी एसिड्स हैं उस पर कोई बुरा प्रभाव नहीं पड़ता, बल्कि क्षार से ये ख़राब हो जाते हैं। तो ये ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर क्या है, रॉन्ग है। अच्छा, इसका करेक्ट तब क्या होगा? तो इसका करेक्ट होगा वन पॉइंट टू फाइव। ठीक है, इसका गुरुत्व कितना होता है? एक दशमलव दो पाँच होता है। रेशम है प्राकृतिक रेशा, कृत्रिम रेशा, ए तथा बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो रेशम जो है ये हमारे नेचुरल फाइबर के अंतर्गत ही आता है, आपके नेचुरल फाइबर के ही अंतर्गत आता है। नेचुरल फाइबर में आपका प्लांट है, एनिमल है और मिनरल है, तो ये एनिमल फाइबर के अंतर्गत आता है। डेक्रॉन या टेरिलीन का निर्माण सर्वप्रथम कब और कहाँ हुआ? तो अगर ये आपका डेक्रान और टेरिलीन जो है, इसका सर्वप्रथम निर्माण कहाँ? इंग्लैंड में सन उन्नीस सौ उनतालीस में हुआ। किसका? डेक्रान और टेरिलीन का। फिर अगर अगले प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, पॉलिएस्टर कितने तापक्रम पर पिघल जाता है? 180 डिग्री, 250 डिग्री फ़ारेनहाइट, 180, 280 से 380 डिग्री फ़ारेनहाइट, 480 से 550 डिग्री फ़ारेनहाइट, इनमें से कोई नहीं। तो पॉलिएस्टर जो है वो क्या है? 480 डिग्री फ़ारेनहाइट से 550 डिग्री फ़ारेनहाइट पर पिघल जाता है। और जो पॉलिएस्टर है ये क्या है आपका? ये भी एक प्रकार का पेट्रोलियम प्रोडक्ट ही है, ठीक है। तो पॉलिएस्टर जो है पेट्रोलियम द्वारा प्राप्त किया जाता है। उच्च ताप पर निर्वात में टेरी और एसिड और अल्कोहल से इसका निर्माण होता है। इसको आप याद करे रहेंगे तो बिल्कुल भी भूलेंगे नहीं। जैसे मैंने अभी आप बताया था कि जो रॉ मटेरियल है, जिस जो रॉ केमिकल है, जो इसको बनाने के लिए फंडामेंटल केमिकल है, वो क्या है आपका? टेरी टेरीफिथेलिक अम्ल तथा अल्कोहल, ठीक है। तो क्या टेरीफिथेलिक अम्ल और क्या अल्कोहल दोनों को साथ में साथ में प्रतिक्रिया कराने से कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन होता है और इसे प्लास्टिक की रिबन के रूप में, ऐसे रिबन के रूप में ढाल लिया जाता है, ठीक है। फिर उसके बाद उसकी चिप्स के रूप में क्या करते हैं, उसको काट देते हैं, काट कर सुखा लिया जाता है, जिससे कि ये क्या होता है, फिर उसके आगे फिर उसके बाद क्या करते हैं, उसको बड़े बड़े ड्रम में डालते हैं और फिर क्या करते हैं, उसको मेल्ट कर लेते हैं, मेल्ट करके उसको निकालते हैं, फिर स्पिन रेट से उसमें क्या करते हैं, स्पिन रेट से होकर के गुजारते हैं और उसके बाद लंबे और अविरल धागों का निर्माण होता है। प्रतिस्कंदता की क्षमता पर्याप्त होने के कारण दबाव छोड़ देने पर पूर्वावस्था में आ जाता है, पर किंतु पसीने का अपह्रासन हो जाता। अच्छा, प्रतिस्कंदता की क्षमता, ठीक, प्रतिस्कंदता और प्रत्यास्थता दो चीज़ें, तो ये क्या होता है, ये तो इसकी अच्छी होती है, लेकिन प्रतिस्कंदता और प्रत्यास्थता की बात करें तो प्रत्यास्थता इतनी अच्छी नहीं हो जाती, क्योंकि एक बार फैलने के बाद दोबारा वो अपने आकार में मुश्किल से आ पाते हैं, फैल जाते हैं, ठीक है। तो किंतु पसीने का अपह्रासन हो जाता है। अच्छा, इस ये किस वस्त्र पर होता है? ये रेशमी वस्त्र। पसीने का अपह्रासन मतलब जिस, जैसे कि ये आर्म्स वाला जो यहाँ पर आपकी आर्मपिट है, वहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर स्वेटिंग होती है और स्वेटिंग से इस पर, क्योंकि आपको पता है ना एल्कली का क्या बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ता है, तो यहाँ पर कलर फेड हो जाता है। अगर सिल्क के कुर्ते आप पहनते हैं तो आप अक्सर ये शिकायत उसमें देखते होंगे। धुलाई की विभिन्न विधियों को रगड़ कर धुलाई करने की विधि सही है, हाथों से घिसकर, मार्जक ब्रश द्वारा, ए तथा बी दोनों, ये सभी। अच्छा, ये सारी चीज़ें आप ऊपर क्वेश्चन को ज़रूर देखा करें, क्योंकि पूछ क्या रहा है, रगड़ कर धुलाई करने की विधि है, ठीक है। तो यहाँ पर ये सभी करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ए और बी दोनों, ठीक। फिर बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, धुलाई की विभिन्न विधियों में गलत है। हल्का दबा, दाब डालना, चूषण विधि, मशीन विधि द्वारा पटक कर, यहाँ पर करेक्ट लगा हुआ है तो आप देख सकते हैं। धुलाई की विभिन्न विधियाँ, विधियों में गलत है, मतलब हल्का दबा ये भी विधि है, चूषण विधि द्वारा, वैक्यूम विधि मशीन वॉशिंग मशीन के द्वारा वो भी ठीक है, प्रेशर डालेंगे, वैक्यूम से खींचेंगे, मशीन के द्वारा ऐसे भी कर सकते हैं, लेकिन पटक पटक कर किसी चीज़ को नहीं धोएंगे, जिससे नहीं तो उसके रेशे क्या सारे बिखर जाते हैं। धुलाई मशीन होती है बेलनाकार और एजिटेटर नुमा। एजिटेटर मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर जो उससे पहले जो टेंजिटेटर था ना, वहाँ वो क्या है, वो उसका करेक्ट आपका एजिटेटर ही होता है। तो सिलेंड्रिकल भी होती है, एजिटेटर भी होती है और निर्वात मतलब वैक्यूम वाली, तो इस तरह की वॉशिंग मशीन होती है। तो ये सभी क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। धुलाई मशीन से बचत होती है समय और श्रम की, अर्थ एवं श्रम की, समय की, इनमें से कोई नहीं। तो किसकी आपका टाइम, टाइम भी बचता है और एनर्जी दोनों आपकी बचती है, श्रम और समय दोनों। चूषण विधि द्वारा किस प्रकार के वस्त्रों की धुलाई की, हल्के वस्त्रों की, भारी वस्त्रों की, रेशमी वस्त्रों की, ऊनी। तो चूषण विधि के द्वारा भारी वस्त्रों की धुलाई की जाती है। धुलाई की वैसी विधि जिसमें जल का बिल्कुल उपयोग नहीं होता वो क्या कहलाती है? सूखी विधि, गीली विधि, अपमार्जक धुलाई, इनमें से कोई नहीं। तो ये आपकी ड्राई क्लीनिंग कहलाती है। और सूखी धुलाई द्वारा साफ किए जाते हैं ऊनी वस्त्र, रेशमी वस्त्र, जरी युक्त वस्त्र और, और ये सभी। तो जो ड्राई क्लीनिंग है, देखिए हमारे इस तरह के जो भी कपड़े होते हैं उसको हम क्या करने हैं, ड्राई क्लीन करने के लिए दिए देते हैं, जिससे कि उनकी लाइफ बनी रहे, उनकी सेल्फ लाइफ बनी रहे फैब्रिक की आपके गारमेंट्स जो हैं। चिकनाई अवशोषक विधि में प्रयुक्त नहीं होते हैं फ्रेंच चाक और मुल्तानी मिट्टी, पाउडर मैग्नीशिया, मूंग का आटा। तो ये दोनों जो हमने आपको बताया था अवशोषण विधि जो है, हाँ, जो एब्जॉर्ब कर लेता है, उसमें फ्रेंच चौक भी है, पाउडर ऑफ मैग्नीशिया भी है, मूंग का आटा भी है, लेकिन पेट्रोल का प्रयोग नहीं होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट होगा, विधि में प्रयुक्त नहीं होते हैं। ठीक है, तो इसमें क्या होगा आपका पेट्रोल हो जाएगा। सूखी धुलाई के लिए चिकनाहट, चिकनाई विलायक विधि में अज्वलनशील विलायक नहीं होते हैं। अच्छा, दो तरह के विलायक होते हैं चिकनाई विलायक विधि में, एक होते हैं ज्वलनशील और दूसरे कौन से, अज्वलनशील। तो ये पूछ रही अज्वलनशील विलायक नहीं होते हैं, अज्वलनशील विलायक कौन नहीं है, कार्बन टेट्रा क्लोराइड, पेट्रोल, बेंजीन, इनमें से कोई नहीं। तो ये इसमें पेट्रोल बी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। बल्कि कार्बन टेट्रा क्लोराइड और बेंजीन जो है ये क्या है, अज्वलनशील विलायक है, और पूछा क्या है, नहीं पूछा है, तो इसलिए ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। अगला प्रश्न है, अत्यंत ज्वलनशील रासायनिक विलायक जो सूखी धुलाई के लिए प्रयुक्त होता है, कार्बन टेट्राक्लोराइड, बेंजीन, पेट्रोल और फॉर्मल्डिहाइड। ठीक, तो अत्यधिक अत्यधिक मतलब कि ज्वलनशील जिसे बहुत तेज़ी से जल जाता है, वो वहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होता है आपका, आंसर नंबर सी यहाँ पर पेट्रोल करेक्ट हो जाएगा।
वैसा संश्लिष्ट कार्बनिक यौगिक जो संतृप्त तथा असंतृप्त दोनों प्रकार के हाइड्रोकार्बन से बनाया जाता है। जब भी आप देखेंगे हाइड्रोकार्बन में सैचुरेटेड और सैचुरेटेड कार्बन और अनसैचुरेटेड कार्बन, ठीक है, सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड कार्बन संश्लिष्ट कार्बन, ठीक है, दो तरह के जब ये अलग-अलग आप देखेंगे तो वहाँ पर उसका आंसर अपमार्जक अर्थात कि डिटर्जेंट होता है। जॉर्जेट, सिफॉन तथा क्रेप की धुलाई करनी चाहिए। सूखी धुलाई नायलॉन के समान, रेशम के समान, इनमें से कोई नहीं। अगर क्रेप कड़े कड़े मतलब इस तरह के बल लिए हुए कपड़े हैं, शिफॉन बहुत ही क्या होते हैं आपके बहुत ही पतले कपड़े, ठीक, तो इस तरह के कपड़ों का प्रयोग ड्राई क्लीनिंग के द्वारा किया जाता है। रेशम तथा ऊनी वस्त्रों पर पड़े रक्त के धब्बे स्पंज करने से साफ हो जाते हैं। किसके? सोडियम बोरेट सहित जल मिश्रण से, सोडियम परबोरेट तथा हाइड्रोजन परऑक्साइड से के मिश्रण से, ए तथा बी दोनों, और इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर होता है आपका सोडियम परबोरेट तथा हाइड्रोजन परऑक्साइड के कारण। अगला प्रश्न है, अचकन, धोती, पैजामा, कमीज आदि प्रायः परिधान हैं भारतीय संभ्रांत पुरुषों के, पश्चिमी संभ्रांत पुरुषों के, नए युग के पुरुषों के, इनमें से कोई नहीं। तो जो भारतीय संभ्रांत पुरुष हैं, संभ्रांत का मतलब आ, मतलब आ, कि जैसे हर चीज़ से भरे पूरे, गरिमा में, इस टाइप के जो लोग होते हैं उनकी बात यहाँ पर कर रहा है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होता है। शोक के अवसर पर पहनी जाती है लाल रंग की साड़ी, श्वेत साड़ी, हल्के रंग या प्रिंट की साड़ी, रंग बिरंगी साड़ी। तो यहाँ पर वाइट कलर की साड़ी पहनी जाती है। पूर्व त्योहारों, पर्व और त्योहारों पर पहनी जाती है लाल रंग की साड़ी, श्वेत साड़ी, रंग बिरंगी बनारसी साड़ी, इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट होता है। फेस्टिवल्स में हम लोग हैवी कपड़े पहनते हैं। कॉलेज परिसर में कैसा परिधान धारण करना चाहिए? शिष्ट, शालीन, गरिमा में, इनमें से सभी। तो इनमें से सभी करेक्ट आंसर होता है। परिधान की शैली कैसी होनी चाहिए? जीवन की शैली से मेल खाते हुए विवाह के अवसर पर श्वेत पत्र, शोकावस्था में मूल्यवान एवं सुंदर बिना आस्तीन के ब्लाउज तथा फ्रॉक। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होता है कि जीवन शैली से मेल खाती हुई। अगर हम टीचर हैं तो टीचर जैसे वस्त्र पहनेंगे, डॉक्टर हैं तो डॉक्टर जैसे वस्त्र पहनेंगे, अगर मॉडल हैं तो मॉडल वाले वस्त्र पहनेंगे, और अगर स्टूडेंट हैं तो स्टूडेंट जैसे वस्त्र पहनेंगे। तो जैसे हमारी जीवन शैली होगी इसी प्रकार से परिधान को पहनना चाहिए। I hope कि आज का सेशन आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें और मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। ओके।